जै खारत मता की जै खारत मता की जै खारत मता की जै साथियों आपका ये होसला आपका शावरिय और माभारति के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुल्निया है आपकी जिवर्ता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उंचाई पर आप मा भारती की धाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे बिश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उंचाई से भी उंचा है जहां आप तैनाथ है आपका निश्चाई उस गाटी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कदों से नापते हैं आपकी भुजाएं उन चट्टानों जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ती आज पास के परवतों जितनी अटल है आज आपके बीच आखर मैं इसे महसूस कर रहा साथ्षाथ अपनी आँखों से इसे देख रहा साथ्यों जब देश की रख्षा आपके हाथों में हैं आपके मजबूत इरादों में हैं तो एक अटूत विश्वास है जर मुझे नहीं पूरे देश को अटूत विश्वास है और देश निश्चिन्द भी है आप जब सरहत पर टटे हैं तो यही बात प्रतेख देश वासी को देश के लिए दिन रात काम करने के लिए प्रेवित करती है आत्म अंदिर भर भारत का संकल आप लोगों के कारण आपके त्याग परिदान पुर्साथ के कारण और मजबूद होता है और अभी जो आपने और आपके साथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला फोजियों को भी देख रहा हूँ युद्ध के मैदान में सीमा पर ये दर्श अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जय बोल कलम आज उनकी जय बोल तो मैं आज अपनी वाणी से आपकी जय बोलता हूँ आपका अभिननन करता हूँ में गलवान गाटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनः स्रद्धाजली अर्पित करता हूँ इन में पूरत से पस्चिन से उत्तर से दक्षिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौर्य दिखाते थे उनके पराकरम उनके सिहनात से धर्ती अब भी उनका जैकारा कर रही है आज हर देशवाजी का सीर्थ आपके सामने अपने देश के वीर सैनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक होकर के नमन खरता है आज हर भारतिय की चाती आपकी वीरता और पराकरम से फुली हुई है साथियों सिंदू के आशिरवाद से ये धर्ती पुन्य हुई है बीर सपुतों के शोरी और पराकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुई है लेख लग्दाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर चोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंगड पत्थर पत्थर भारतिय सैनिकों के पराकरम की गवाही देते हैं 14 कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है दुनिया ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथाएं गर्ण गर्में गुंज रही है और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वोई देखी है और आपकी फ्यूरी भी साथियों लद्दा का तो ये पूरा हिस्सा ये भारत का मस्तक है एक सो तीस करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है ये भूमी भारत के लिए सर्वस्वत्याग करने के लिए हमेशां तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्थी है इस धर्थी ने कुशत बगुला रिंपोंचे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है ये रिंपोंचे जी ही उनी के पैरन जिनोंने दुश्बन के नाबाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंपोंचे के गुवाई में यहां अलगाओ पैदा करने की हर साजीस को लद्दा के राष्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया ये उनी के प्रेरक प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाक स्काउट नाम से इन्फंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दाक के लोग हर स्थर पर चाहे वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तप्र हो राष्ट को ससक्त करने के लिए अदभूत योगदान दे रहे साथियों हमार यहां तहां जाता है खड़गेन आक्रम्य बंजीत हा खड़गेन आक्रम्य बंजीत हा वीर भोग्या वसुंद्रा यानी वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं यह धर्ती वीर भोग्या है वीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरक्षा तो हमारा समर्थ और समर्थ हमारा संकल्प हिमालय जितना ही ऊंचा है यह समर्थ और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर यह सांप सांप नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आक्रांताओं के हम लोग को अत्याचारों का मुह तोड़ जमाब दिया है हम और यह हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसूरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंडा से हर आक्रमन के बाद भारत और ससक्तव करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई शिकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांती की पूर्वशर्ट होती है भारत आज जल थल नग और अंत्रीक्स तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्ष्य मानव कल्याण ही है भारत आज आज उने अस्त्रत सस्त्र का निर्मार कर रहा है दुनिया के आदूनिक से आदूनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदूनिक इंफास्तर का निर्मार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व उत्र को अगर हम याद करें विश्व उत्र हो या पिर शांती की बात जब भी जबर्वत पड़ी है विश्व ने हमारे वीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा बानों तक इंसान युक्त की हुमेनिती की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की इस मही महान संस्कृति को स्थापित करने वाले अगवा लीडर हूँ साथियों महान संत तिर्वल्लु वर्जी ने सैंक्लो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांड़ वड़ी चेलव तेकुम येना नानगे येमं पड़ाई कहा यानि शौर्य सम्मान मर्यादा पुर्ण व्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गूं किसी भी देश की सेना का प्रतिम्ब होते हैं बारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारबाद का यूग समय अत्त हो चुका है ये यूग विकास वाद का है तेजी से पदलते हुए समय में विकास वाद ही प्रासंगिक है विकास वाद के लिए ही आउसर है और विकास वाद ही बविश्य का आधार भी है बीती शतारद्यों ने बीती शतारद्यों में विस्तारबाद ने ही मानवता का सबसे ज़्यादा ही किया मानवता को विनाज करने का प्यास किया विस्तारबाद की जीत जब किसी पर सवार हुई है उसने हमेशा विश्व शान्ति के सामने खत्रा पैदा किया और साथ्यों ये न भुले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकतें मिट गई हैं या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तार वाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वाद को समर्पीत है और विकास की खुली स्पर्धा का स्वागत कर रहा है कि साथियों जब जब मैं राष्ट रक्षा से जुड़े किसी नीड़े के बारे में सोचता हूं तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मर्ण करता हूं जब भी मैं राष्ट रक्षा के विशे में सोचता हूं तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भार्त माता जब मैं दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भार्त माता और दूसरी बेवीर माताएं दूसरी बेवीर माताएं जिन्होंने आप जैसे प्रवाग पराक्रमी योजदाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का समरण करता हूँ मेरे नेरे की कसोटी यही है इसी कसोटी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच प्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आदुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ध्यान देते रहे हैं अपदेश में बॉर्डर इंफ्रस्ट्रेक्टर पर खर्च करीब करीब तीन गुनाद कर दिया गया आजा है इससे बॉर्डर एरिया बॉर्डर एरिया डेवलप्मेंट और सीमा पर सड़के पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग ये भी हुआ है कि अब आग के तक सामान भी कम समय में पहुचता है साथियों सेनाओं में बहतर समन्वे के लिए लब्मे समय से जिसकी आशा थी वो चीफ अब डिफेंस टाप के पत का गठन करने की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान वन रैंक वन पेंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरे से लेकर सिख्षा तक की शही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साथियों भगवान गौतम बुन्त ने कहा है साहस का सम्मंद प्रतिबद्धता से है कन्विक्षन से है साहस करुणा है साहस कमपेशन है साहस वो है जो हमें मिर्भीक और अडिक होकर सत्त के में पक्ष में खड़े होना सिखाएं साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों देश के वीर सपूतों ने गलवान गाटी में जो अदम्या साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकाश्ठा है देश को आप पर गर्व है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे ITBP के जमान हो BASF के साथ ही हो हमारे बियारों और दूसरे संग्षणों के जवान हो मुश्किन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो स्रमीक हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिला कर माभारती की रक्षा के लिए माभारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेत आपदाओं से एक साथ और पूरी दड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं विजय प्राप्त करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस बारत के सपड़े को लेकर आप सम सरहरत पर कि देश की रख्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपने का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश्वासी भी पीछे नहीं रहेंगे कि मैं आज आपको विश्वाद दिलाने आया है कि हम एक ससत्र और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जब मिलती है तो आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब भी और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक मार आप सभी का रवे से बहुत पर अभिननर करता हूं मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बन्दे बन्दे का स्ट्शब बन्दे